आप देख रहे हैं P.M.E. विद्या चैनल और N.C.E.R.T. का ओफिशल यूट्यूब चैनल कक्षा 9 का हम ये सोशल साइंस का सत्र लेकर हाजर हैं और इसमें हम बात करने वाले हैं अपनी बुक इंडिया एंड कंटेंपररी वर्ल्ड की इसमें सबसे महतुपूर्ण टॉपिक जो है उनमें से एक है फ्रांसी सी क्रांती यानि की फ्रेंच रेवल्यूशन आज इसका हम पार्ट फोर पढ़ने वाले हैं और ये एक तरह से बहुत महतुपूर्ण होने वाला है क्योंकि इसमें भाग एक, दो और तीन की बात होने वाली है तो आप इसको ध्यान से देखि आप हमें इमेल भी कर सकते हैं उसके लिए हमारा कक्षा 9 का इमेल आईडी है dth.class9 at the rate of ciet.nic.n मैं आमंतरित करना चाहूंगा डॉक्टर शरद कुमार पान्डे जी को आप असोसियेट प्रोफेसर हैं NCRT में डॉक्टर शरद नमस्कार बहुत-बहुत स्वागत है आपका आज के हमारे सत्र में नमस्कार राहुल जी प्यारे बच्चो आप सभी को नमस्कार और मैं आपसे ये भी गुजारिश करने वाला हूँ कि कैसे हम आज के सत्र के शुरुआत करेंगे क्योंकि हम पहले ही फ्रांसी सी करांती पर भाग एक, दो और तीन पढ़ चुके हैं हमेशा इतिहास से कुछने कुछ सीखने के लिए मिलता रहता है तो मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि आप इसको आरम करें नमस्कार पुना आपको राहुल जी और बच्चों आपको याद हो हमने फ्रांसी सी करांती जो क्लास नाइन्थ के समाजिक विज्ञान विसे के अंतरगत तीन सत्रों का आयोजन पहले किया है और चुकि इस पीच देर महीने का दो महीने का व्यवधान भी तहा है गैप रहा है और इस पीच हमारे कुछ नए बच्चे भी जुड़ रहे हैं क्योंकि आपको पताईए कि पेंडेमिक की सिच्वेशन अब सामानी की ओर बढ़ रही है आप लोगों की सत्रक्ता से जावरुकता से तो कुछ नए बच्चे भी जुलाई अगस्त में अगर स्कूल ओपन होते हैं तो उनको भी ध्यान में रखके ये सत्र का शुरुवात है तत्र का स्री गडेश है तो हम इक पर फिर से आपको व्याद दिलाएंगे कि क्लास 9 में हमारे बच्चे विश्व का इतिहास पड़ते हैं भारत के परिवेश में हमने आपको ये भी बताया था कि किसी भी देश का इतिहास, किसी भी छेत्र का इतिहास अपने चारों तरब के इतिहास से विश्व के विभिन देशों के इतिहास से जुड़ा हुआ रहता है न केवल वो उन देशों के इतिहास से प्रभावित होता है उस छेत का इतिहास, उस देश का इतिहास, बलकि वस्वयम भी विश्व के अन्य भागों के इतिहास को प्रभावित करता है आपने 6, 7, 8 में भारत के इतिहास का काल करमा नुसार अध्यन किया था उसी कड़ी में हम क्लास 9 में विश्व इतिहास का अध्यन करेंगे और विश्व इतिहास को हम फिर भारत के एंगल से भारत के द्रिश्टिकोर से देखने का त्यास करेंगे हमने आपको यह भी बताया था कि कच्छा 9 का हमारा सामाजिव की विज्ञान के अंतरगत इतिहास का पाटिक्रम दो खंडों में बटा हुआ है प्रथम खंड में घटनाएं और प्रक्रियाएं हैं इवेंट एंड प्रोसेसेज जिसमें तीन मसुहूर प्रमुख करांतियों की में चर्चा की गई तीन अध्याओं में पहले अध्याओं में फ्रांसेसी करांति की बात की है दूती अध्याओं में रूस की करांति की बात की है और तृती अध्याओं में करांति नहीं बलकि हमके एक राजनितिक और समाजिक बड़ा घटना नाजिवात यूरोप में और जर्मिनी में नाद सीवाथ का हो दै और Hitler का नाम आप सभी ने सुना तो इन तीन अध्यायों को प्रतम्खंड में रखा गया है और दूती खंड हमारा आजीवीका और अर्थविवस्था से संबंदित है दैनिक जीवन और अर्थविवस्था से संबंदित है और हमने बताया थै कि अब हम इतिहास में रोचक्ता लाने के लिए इतिहास में न केवल कुछ समोहू व्यक्तियों का अध्यन करने के बजाए जो हमारे डबे कुछले उपेक्छित समुधाय हैं कृष्तक समुधाय है आदिवासी समुधाय है मिलाय है जो बंजारे हैं जो पशुपालक समाज है उन सब के भी इतिहास को अब हम अपने इतिहास में इतना ही महत्य तो देते हैं जितना पहले केवल कुछ एवल घटनाओ, युद्धो, राजाओ, रानियों का हम बात्यन करते हैं और आपको ये बता दें कि फ्रांसीसी करांती आधुनिक भारत के आधुनिक विश्व के इतिहास में एक माइल स्टोन है, एक मील का प्रस्तर है और आप इसका महत्व विश्व को तबसे बड़ा ये है कि हम अपने राजनीत्रिक विज्ञान जो हम पढ़ने जा रहे हैं या हमने पढ़ा है, आपको पता है हमारा सम्विधान है और हमारे सम्विधान किया सबसे महत्वपून भाग उसकी प्रस्तावना है और जो भूमिका है उसका प्रेम्बल है और आप उसको याद करने की कोशिश करें जो आपको NCRT की पार्ट कुछ तक में भी प्रथम पेज़ में मिल जाएगा और विभिन इस्थानों में मिल जाएगा उसमें जिस स्वतंतरता, समानता, बंदुत्तो और समान औरस्वर की बात की गई है उसके मूल विचार हमको फ्रांसी स्थी करांटी के विश्व के युगदान के रूप में देखे जासा है तो यह जो हमने जैसे आपने फ्रांस की करांटी की बात की आपने रूस की करांटी की बात की और जायर सी बात है आपने एक ऐसी शक्सियत का नाम लिया जिनका कि यूरोप में ना सिर्फ बोल बाला है बलकि आज उनका नाम अमर हो गया है जबकि इतियास ये कहता है कि वो एक मामूली पेंटिंग का काम करने के लिए आए थे उस शहर में जहां पर उन्हें अडॉल्फ हिटलर कहा गया बाद में तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि सोशल स्टेडीज के जब हम बात कर रहे हैं तो कैसे हम बच्चों को ये पढ़ाएं आप जैसे रोचिकर तरीके से ताकि वो इससे हमारे काम की चीज़ा सीख सके क्योंकि हमें सीखना है बहतरी के लिए क्योंकि जो गलतियां हो जाती है वो दोबारा दोहरा ही ना जाए यही शायद मुझे लगता है बच्चों को बहतर बनाने का एक तरीका होगा तो इन सबसे हम कैसे कैसे क्या क्या चीज़ा सीख सकते हैं उनके बारे में यह दिया आप हमें संक्षित तरूप से बताएंगे तो मुझे लग रहा है कि ये ज़्यादा हिदकारी होगा फ्रांसीजी करांती हो या फिर रूसी करांती हो या फिर ये यूरोप से जड़ा हुआ समय हो बहुत महत्पूर बिंदू उठाया है आपने राओ जी बचों आपको याद होगा कि इतिहास विसे के विसे में कहा जाता है ये एक तो बड़ा अरूचिकर है इसमें बच्चे इंटरस्ट नहीं लेते और सिर्फ इसमें हम डेट्स का अतितियों का या कुछ व्रक्तियों का अधियन करते हैं और ये नीरस सब्जेक्ट है लेकिन आज का हम अपना और दूसरा इसकी हमारे आगे के जीवन में वर्तमान जीवन में उपयोगता नहीं है ये तो अतीत के बलके कुछ लोग कह देते हैं कि गड़े मुर्दों को उखाड़ता है जिसका हमारे वर्तमान और अविश्य कोई ले दाने जाने लेकिन हम जब इस पर गंबेटा से रुक के आज का अपना पाटिक्रम देखेंगे आज का इतिहास का पाटिक्रम और उसको पढ़ाने के तरीकों को देखेंगे तो अब ऐसी बात नहीं है कि इतिहास सिर्फ तित्यों का दियन है इतिहास हमको एक दृष्ट देता है इतिहास हमको अपने अपने चारोत तरफ के समाज को, गत्विदियों को, घटनाओं को समझने में एक परिप्रिक्ष देता है हम अपने आसपास की जिन घटनाओं को मामूली समझ के छोड़ देते हैं उसके पीछे जाकर के किस तरीके से उसका विकास हुआ क्योंकि वो जिस चीज में आज दिख रही है, जाहिर से बात है कि वो हमेशा से वैसी नहीं रही होगी अब बात करें, बच्चे आप लोग कुस्तकों की बात करें जो प्रिंटेट किताबों यह किताबे हैं या आप सभी के घरों में पत्रिकाएं आती होंगी या अगबार आते होंगे, या आपने देखा होगा कहीं पर अगबार आते हैं तो क्या यह हमेशा सही अगबार आते थे, नियूस पेपर आते थे पत्रिकाएं आते थी, या पहले के लोग कैसे अपने चारों तरफ विश्व में क्या हो रहा है देश में क्या हो रहा है प्रदेश में क्या हो रहा है इसका पता उनको कैसे लगता था तब आपको पता लगेगा कि नहीं चीजें बदलती हैं आपको परफ्रेक्श मिलता है और चीजों को बदलने के लिए कौन से कारक उत्तर दाई है तो इस प्रकार इतिहास एक बहुत महत पूर्ण विशय है और हम इसको हम जब इसमें विभिन पहलों को सामिल करेंगे बच्चों प्राचीन काल में बच्चे किन खिलोनों को केलते थे पर जब मत दिकाल आया तो कुछ धातुओं का विकास हुआ कुछ नई चीज़े आई कुछ नए अन्वेशर हुए खोज हुए आदोनी काल में कुछ और यहैं प्लास्टिक जैसे जो है तत्यों का निर्मान हुआ चीज़ें का निर्मान हुआ उस से खिलोने बने या पहले के जी स्पोर्ट्स होते थे एक कियल होते थे इससी के खिल होते थे इंडोर गेम होते थे फे जा ओउट और गेम हैं ओलम्पिक पहितिहास जो हाल ही में टोक्यों कोने के रहा है इसका एक तुदूरित का इतिहास है अorious प्रकार Yetis आपका एक व्यक्ति के रूप में सबसे बड़ा एक योगदान यह है कि आप एक जागरूक नागरिक बने आपके चारों तरब जो कुछ हो रहा है उसको आप समझें और उसमें अपनी सक्रे भागी दारी करें तो हमारा समकून आज का इतियास लेखन और उसको पढ़ाने का तरीका इसी द्रिश्ट को ध्यान में रखते हुए तयार किया है बिल्कुल यह सही कह रहे हैं आप और जब ऑलिम्पिक्स की भी आपने बात की या खेलों की बात की कि पहले कैसे खेल हुआ करते थे कैसे पहले खबरें हमको मिला करती थी तो मैं एक नाम मुझे याद आ रहा है जो मेरी स्परिती में है जो की पहला एक अख़बार प्रकाश्चत हुआ और जिसको आज हम उसकी जो प्रकाश्चत थी उसे आज हम हिंदी पत्रकारे तद्यवस के रूप में मनाते हैं तो और यहाँ पर एक और बात ये भी है कि भारत का भी जो स्वर्णिम खेल इतिहास है वो किसी से छपा नहीं है और ददा ध्यांचंद का नाम यहाँ पर लेना होगा कि कुछ ऐसे भी देश थे जन्होंने 1942 का जो गेम्स होने जा रहे थे वहाँ पर अपना नाम वापस ले लिया क्योंकि उन्हें ऐसा प्रतीत हो रहा था कि जिस तरह से ध्यांचंद होकी खेलते हैं हम हार जाएंगे और भारत चुकि जब तक आजाद नहीं हुआ था तो वो गुलाम मुल्क से हारना नहीं चाहते थे तो इस प्रकार की चीज़ें भी रही हैं डॉक्टर शरद से मैं गुजारिश करूँगा कि वो इन सब बातों की तल्दीक करें क्या ये ऐसा है और क्या ये वाकई में प्रेणा दायक नहीं है कि अगर यदि ये सारे विशय सोशल साइंस का हिस्सा है सामजिक विज्ञान का हिस्सा है तो हमें कितना बहतर अपने आपको आज समझना चाहिए कि वो समय कैसा था और आज समय कितना बहतर हो गया है और दिन प्रति दिन जो इस वक्त एक तरह से कहना चाहिए विकास शील्ड योजनाए चल रही है जो कदम बढ़ाए जा रहा है तकनीक के इस योग में वो कितने हितकर होंगे और उनके दूरगामी परिणाम कितने बहतर हो सकते हैं बिल्कुल बहुत महत्पूर मुद्दो की और आपने हमरा ज्याना कर्शित किया है दो बातें आपने की एक तो किया आपने उद्दंड मातंड का नाम लिया तो एक तो चीजे हमारी अगरबार या प्रिंटेग मीडिया या पुस्तोकों के संदर में है और दूसरी आपने बा परागत के खेलों में नहीं बलकि नहीं नहीं एथलिट दूविन प्रकार के खेलों में आगे आ रहा है यहां बड़ा रुचिकर है राहुल जी कि जो फ्रांसिस्टी करांती हमारा टॉपिक है और आज हम सामाने चर्चा ही करेंगे तो कि इसके हमने तीन सत्र पे विस्तार से चर्चा किया है आपने बड़ा अच्छा याद दिला है जब जो फ्रांसिस्टी करांती हुई थी उस समय फ्रांस का जो अधिकतर समास था वो अशिक्षित था तो उसके बावजूद भी कैसे अगबार या पुष्टकें या जो प्रिंटेर मेटेरियल है इसकी क्या भू विरोध में या जो विशेश अधिकार प्राप्ते जिसमें सामंतों का पुलीनों को और पादरियों को चर्च के पादरियों को और राजा को विशेश अधिकार प्राप्ते जन्म से ही जिसमें कि उनकी योगता पे नहीं जन्म आधारे विशेश अधिकार तो ये जावरु यहां कॉफी हाउस है यह चाय पे चर्च का होती है जी जी तरह चोटी-चोटी इन जगों पर जो एक दो सिक्षित लोग थे वह अगबारों को पढ़ते थे जोड जोड और जो असिक्षित समास थे खर्शक थे कारीगर थे जो निरक्षर थे ज्यादा तरो लोग निरक्षर उस समय फ्रांस में तो वो उसको पढ़के समझने की कोशिश करते थे क्योंकि वो कुद पढ़ नहीं सकते थे उसको जो उनके सामने बोला जा रहा था उसको समझने की कोशिश करते थे दूसरा इसके लिए विभिन खेल विधाओं को विभिन नाटकों का भी मंचन करते थे जिस पे कि उस समय फ्रांस के राजा ने censorship लगाई थी मतलब आपको कोई प्रदर्शन नहीं करना है महलाएं आप समझ लिजे इतना रूरी वादी समास था हम सब के मन में इस तरीके का इतियास लिखन किया गया है कि पस्चिम हमेशा से आगे रहा है और भाराज जैसे पूर्वी देश हमेशा से पिछड़े रहे हैं लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं है यह उस समय का इतियास लेकर दुर्भावना ग्रस्त तरीके से लिखा गया था उस समय आपको हम बताएं कि जो महिलाएं हैं वो किसी चितरकारी का शत्रकारी का पेंटिंग का या किसी में स्किल्स का प्रस्थिक्षार लेने का उनको अधिकार नहीं प्राफ़क़ता है जबकि आप दिखते हैं कि फ्रांसिसिक रांती कहा जाता है कि फ्रांसिसिक रांती में कहते हैं कि समानता का विचार विश्व में फैला लेकिन आपको ये जानके ताज्यूब होगा कि फ्रांसिसिक रांती 1789 में हुई और फ्रांस की महिलाओं को वोड़ देने का अधिकार 1946 में लगभग 1800, 1900 वर्सों से के बाद जाके उन्हों वो अधिकार राप्त हुआ तो इस तरीके से हमने देखा प्रिंटेड मीडिया का किस तरीके से प्रिंटेड मैटेरियल का सहारा लिए, दूसरा आपने खेल की बात किया, बच्चों हमने आपको बताया कि इतिहास आपको किसी भी चीज़ को सुक्छो रूप से अलोकन करने की समझ देता है, अब आप उदाराले क्रिकेट का आपको याद होगा कि कई पूस्त को में क्रिकेट को एक चैप्टर की रूप में सामिल किया गया है और आप जब देखेंगे कि किस तरीके से अंग्रेजों के समय में भारत में क्रिकेट आया और किस तरीके से विभिन क्लब्स बने जैसे आपको पता होगा भारत में जो सामाज्य कुनर जागरान के पलस्वरूप जो विभिन संगठन बने जो बाद में एक रास्टी जो देश की जो इंडिया नेशनल कॉंगरेस जो है वर्तमान कांगरेस नहीं एक दूसरी जो हमारे हुदय हुआ उसके पहले जाती के आधार पे धर्म के आधार पे संगठन बने और आपको यह ताज़व होगा शुरू में जो भारत में क्लब भी बने को मोहमडन क्लब हिंदू क्लब पार्सी क्लब और एंगलो इंडियन क्लब इस तरीके से बने और आप यह देखिए कि य आपको क्रिकेट में यह पता ही हुआ क्रिकेट कहा जाता है जेंटिल्में गेम इस तरीके के कॉंसेप्ट क्यों आए और जेंटिल्में और क्रिकेट को मूलता मना जाता है वो बल्ले बाच का गेम है और आपको पता होगा कि इस कदर आप जब आप सोचेंगे और शुरू क प्रिकेजब के भारत में इत्हाज को पढर ने की खुशिश करेंगे, तो आपको लगेगा कि बाउन्डरी में जो प्लेवस लगते थे। भारत में दलित जाट के लोग थे। वह स्लिप में जो थे, वह ब्रहमन हो और इस सीके जाटर के कलारे थे। इसी तरह बल्ले बागु जो बल्ले बाज थे जो जिसमें कम स्रम होता है अप इच्छा करें थे बॉलिंग करने के लिए बॉलर आप देखते हैं इसने दूर से आके बॉल तो शुरू के जितने बल्ले बाज हैं जितने भी बल्ले बाज हैं वो जादा तरद जो है उच्छव विश्काल में भी जो भारत की टीम थी जो जिम खाना क्लब में और विबिन क्लबों में होते थे तो उनको भी कपतान सिर्फ उनकी जाति की वज़े से ही नहीं बनाया गया तो इस तरहे हम देखते हैं जो उपनिवेश वादी आंदोलन था या उसके इलावा भी जो समाजीक समानता का अंदोलन था जो दलितों के उधार का अंदोलन था यह हर छेत्र में था हम कोई बी एक उधारन उठा करके देख सकते हैं तो इस तरीके से हम यह दो प्रमुख उदारन देशने बिलकुल और यहां पर एक हमारे पास अब अन्त में सिर्फ पांच मिनिट का समय इस हमारे सत्र में रहे गया है डॉक्टर शरणत एक और यहां पर प्रश्णापस ने हमने बहुत सारी बातों का यहां पर सिक्री किया च मुझे लगता है हमारे देश में जब लीडर्शिप को बहुत बहतर बनानी की जरूरत है जैसे आपने कहा कि क्लासिफिकेशन जो पहले था वो ऐसा था कि जिसमें क्लास वाइस बहुत ज्यादा एक तरह से मिस मैनेजमेंट था जो कि अब धीरे-धीरे खत्म होता जा रहा ह जहां पर influence हो किसी ऐसे व्यक्ति का जो खुद एक धाल की तरीके से खड़ा होकर बहतर करने की क्षमता रखता हो और लोगों के अंदर मुझजबा पैदा कर सकता हो कि वो भी सही की तरफ अपने कदम बढ़ाएं क्योंकि हम सब जानते हैं कि यदि आप सत्य की तरफ कदम ब बिल्कुल लेकिन यहां पर हम आप तो आपका ध्यान आकरशित करना चाहेंगे राहुल जी कि जो हमारा इतियास लेखन अभी तक हुआ है वो यूरो सेंट्रिक इतियास है उसमें इस तरीके से इतियास लेखन किया गया है कि जो यूरोपी देश ते उनके सामराजवादी शोषण को सही ठराया जा सके और भारत जैसे जो पूर्वी देश हैं भारत है जो अफ्रिकन देश हैं या लेटिन अमेरिकन देश हैं जहां पे कि यूरोपी शक्तियों का शाशन था वहां के लोगों को सुस्त्र प्रगतिवे विरोधी और उन देशों को हमेशा से आसकारों के समय भी हुआ और यह परंपरा काफी रिसेंटली पास तक चालो रही है आज हमारा मुख की फोकस होना चाहिए कि भारत को विश्व से क्या देने आप फ्रांसिस्तिक करांति की बात करें आपको याद होगा फ्रांसिस्तिक करांति में बुद्वजीवों की हमने चर्शा किया था बहुत महात्वोण चृतнопर विविन सिध्धान्त दिया गया था कि कारेपाल कानिया का व्वश्वेस्था टिका यह तक फ्रांसिस्तिक करंति के समय रूसोंने जो समाजिक अनुबन्द का जन्म से नहीं होता है बलकि यह लोगों में लोग अनुबंद करते हैं, कॉंट्रेक्ट करते हैं, अपनी सरकार से, अपने प्रतिनिर्यों से और उसको अपनी पावर डेलिगेट करते हैं, अब हमारे मन में ये धाणा है, ये बात फ्रांसी से करांती से विशुकों मिली, लेकिन हम भारत में प्राचीन इतिहास का जब अत्यान करेंगे, तो हमको राजिकी उत्पत्ति के जो सामाजिक से दांत, डेवी उत्पत्ति का से दांत मिलेगा, हमारे जो प्राचीन गरंथ हैं, उनमें सामाजिक का नुबंद का से दांत की मिलेगा, तो इस तरीके से हम देखते हैं, कि हमारे इतिहास का जो वड़न है, वो अगर्चेंश के आपको पता ही होगा कि आदुनी कालका प्रारम्भ होने के पहले सुखो के डिया के थाया बल्य सोना और चांदी था, वो भारत में आखिकरता था, क्यूंकि भारत से जो लोग ले जाते थे और उसको देने के लिए उनको स्वान या चांदी के अलावा धातों के अलावा कुछ और नहीं होता था, तो इस संतुरलिस्टिकोर से हमको क्यों यूरो से टिक नहीं, एक संतुरल जाती सम्रिद्य विरासत को अपने बच्चों को रूबरू कराने का एक दृष्टिपत हमें राप्त होता है बिलकुल ये बिलकुल सही है सही बात आपने यहां पर जो है सम्मिलित की इस सत्र में की आने वाले समय में ये सारी चीज़ें जो है बिलकुल प्रवाफकारी होंगी और डॉक्टर शरद हमारे पास अभी चार मिनिट का समय है मैं आपसे गोजारिश करूँगा कि आप इस सत्र को समाप्त करें और इन भाग एक दो और तीन को जो एक समराइस करने का तरीका है वो कैसे उनको और वो इसे कैसे रुषिकर तरीके से पढ़ सकते हैं बच्चे य पिल्कुल आपने हैं बहुत अच्छी बात थी देखे हम इसको फ्रांसिस्ति करांती बच्चों हम जब चर्शा कर रहे हैं तो आपने भारत के 1857 के स्वतन्ता संद्राम या विज्ड्रो का नाम सुझा होगा 1857 की करांती का नाम सुझा होगा जो भारत में एक मील का विश् जो शोशड था, जो दमन था, जो विशेशादिकार प्राप्त विवस्था थी, उसी तरीकिये से भारत में भी हम देखते हैं, तो 1857 का विद्रोह था, उसका ताथकाली कारण तो एक था, लेकिन उसके पीछे भी उसी तरीकिये से शोशड के, आपनिम विशिक शोशड के, स् इसकों की असंतोस का, उनके विद्रोह का योगदान था, तो हलकि ताथकाली कारण सैनको द्वारा चर्वी लगे कार्तूस के को प्रयोग करने से इंकार करना था, लेकिन उसके पीछे लगबख सो वड़सों के इस्ट इंडिया कंपनी के शासन के शोशड प्रमुक करण थ और जो सानसी सी समाज तीन भागों में बाटा था जिसको तीन स्टेट कहते हैं, पहला स्टेट जिसको पादरी वर्ग चर्वी लोग थे, दूसरा वर्ग पुलीन वर्ग के लोग थे, और तीसरा वर्ग आम जनता थी, आपको ये जानके तासुग होगा, इतलती वर्ग को टैक्स देना पड़ता था और जो चर्ट के जो पाद्री हैं वो लोग टैक्स लेते थे और जो दुत्री वर्ग फुलीन हैं वो लोग टैक्स लेते थे उन offend aso के रूप में घरे-来了 काम में बिना वेतन के रखते थे दासों जैसा उनका शोषड करते थे और तीसरा वर्ग जो सबसे दम्मी तो पेक्षित था लेकिन इस तीसरे वर्ग में ही और हर देश में ये हुआ भारत में भी आप देखेंगे जो नौ शिक्षित वर्ग है राजा रामोहन राएवी तीसरे लिप सब्सक्राइब करें जो कुछ संपत्ति कठ्था करके मध्य वर्ग मेटिन क्लास उभर के सामने आया उसने इस क्रांति को फ्रांसेशी क्रांति को नेटित्व बिल्कुल और यहां पर यह जितने भी आपने नाम अभी लिये हैं और मुझे लग रहा है इसमें चाहें भारति को वो तो कभी हम भूली नहीं सकते हैं और यह सदा बहतरी काही काम करेगा साहती के साथ साथ यह हमारा सोशल साइंस यानि समाजिक विज्ञान का विश है डॉक्टर शरद आप हमारे साथ जोड़े आपने यह फ्रांसी सी करांति पर हमारा यह कंक्रूडिंग सेशन लिया अबसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आभार आपका अधन्यवाद बच्चे हो प्यारे बच्चे हो नमस्कार आपको तैंक्यों रहो देखते हैं अगला सेशन लेकर हम अभी हाजिर होंगे जो कि हैं मैथमाटिक्स का कहीं मत जाएगा देखते रहिए पीम इवि झाल झाल